हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने प्यारे से YouTube channel Mohit Pandey classes पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख चुके हैं थंबनेल में कि अगर आज आपको गुणनखंड समझ में नहीं आया तो आप मुझे जिंदा जला देना। अब इतनी बड़ी बात मैंने बोली है तो उसके पीछे कोई बहुत बड़ा रीजन जरूर होगा। आज से पहले आप लोगों ने गुणनखंड करना पढ़ा होगा जरूर, इतना मुझे पता है, लेकिन आप लोगों से गलतियां अभी भी हो रही हैं। मुझे पता है गलती आपसे कहाँ होती है, और इन सब चीज़ को देखते हुए आज का ये वीडियो मैं आप लोग के लिए स्पेशल गुणनखंड के लिए बना रहा हूं। और आज अगर लास्ट तक आप लोग वीडियो में बने रहे तो मरते दम तक गुणनखंड करने में आपको कोई भी समस्या नहीं होगी और गलती होने के चांसेस तो एकदम जीरो के बराबर रहेंगे। तो एकदम अगर लास्ट तक आप लोग वीडियो में बने रहे तो आपको बहुत फायदा होने वाला है। तो भैया अब ज़्यादा बकवास हम करेंगे नहीं, हम डायरेक्ट आते हैं अपने टॉपिक पर। हम लोग आज सीखेंगे गुणनखंड करना, ठीक है। तो अभी दो क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा होगा और अभी दो तीन चार क्वेश्चन और करवाएंगे। जब पाँच छः सात आठ क्वेश्चन आपको मैं करवा दूंगा ना प्रैक्टिस, उसके बाद में देखिएगा मजा आ जाएगा और कभी भी आपको गुणनखंड करने में कोई समस्या नहीं होगी। चलिए हम चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। हमारा क्वेश्चन है x square minus two x minus eight, ठीक। तो देखिए सबसे पहले हम इसको करते क्या हैं, ये जो आपको लास्ट में दिख रहा है ना, जिसके साथ में कोई भी एक्स वाई वगैरह वगैरह नहीं लिखा रहता है, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, अचर पद बोलते हैं। और ये दोनों चर पद हैं क्योंकि इनके साथ में एक्स लिखा हुआ है, ठीक है। तो पहला काम आपको ये करना है कि जो आपका अचर पद है उसको आपका जो एक्स स्क्वायर वाला पद है ना, उसके गुणांक से आपको करना है गुणा। तो एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ पर कितना दिख रहा है आपको, यहाँ पर एक्स स्क्वायर का गुणांक कुछ नहीं दिख रहा है और जिसका गुणांक कुछ नहीं उसका गुणांक वन होता है, ठीक है। तो हम करेंगे क्या, आठ का अगर गुणा करेंगे एक से तो आठ का अगर गुणा एक से होगा तो हमें मिलेगा आठ, ठीक। अब इसी आठ को हमें ऐसी दो संख्याओं में तोड़ना है कि उनको जोड़ने या घटाने पर हमें क्या मिले, जो यक्स है उसका गुणांक मिले। इतनी बात समझ गए? कोई भी चीज आपको रटनी नहीं है। जैसे एक क्वेश्चन आपको कराऊंगा, 70% कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। मैंने क्या कहा, जो अचर पद है उसको आप गुणा करेंगे एक्स स्क्वायर के गुणांक से। एक्स स्क्वायर का गुणांक कुछ नहीं, वन था, तो हमने एट का मल्टीप्लाई वन से किया तो एट वन जा एट। अब इस एट को हम ऐसी तो संख्याओं में तोड़ेंगे कि हमें यक्स का गुणांक मिल जाए। तो बीच में है आपका ये टू एक्स और यक्स का गुणांक है टू, यक्स के साथ में दो गुणे के रूप में है। तो अब ऐसी दो संख्याएं आप ढूंढिए कि जिनको हम क्या करें, गुणा करें तो हमें आठ मिले और जोड़ें या घटाएं तो हमें दो मिले। तो अब बात यहां पर यह फंसती है कि जोड़ें या घटाएं, बस गलती यहीं पर होती है। आज से पहले आप लोगों ने सीखा होगा कि गुणनखंड कैसे करते हैं, लेकिन आपसे चिन्हों की गलती बहुत हो रही है, लेकिन अब नहीं होगी। बस जो चीज अब मैं बताने जा रहा हूं ये आपको कहीं पर बताई नहीं जाती है, और ध्यान से सुनिएगा। तो जोड़ें या घटाएं, तो इसके लिए आप क्या करना, जो अचर पद है उसके सामने देखना प्लस लगा है या माइनस। अगर माइनस लगा है तो ऐसी दो संख्याओं को हम लेंगे कि उनको घटाने पर हमें जो यक्स का गुणांक है वो मिले, और अगर प्लस लगा है तो ऐसी दो संख्याएं आपको लेनी है कि उनको जोड़ने पर आपको यक्स का गुणांक मिले और गुणा करने पर आपको वो चीज मिल जाए। क्लियर है कॉन्सेप्ट? अब देखो, अब हम जानते हैं कि आठ को हम क्या करें, चार गुणे दो लिख सकते हैं, चार दूनी आठ होता है, ठीक। और अगर हम चार में से दो को घटाएं तो हमें दो मिल जाएगा। अब घटा क्यों रहे हैं, सब्ट्रैक्ट क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अचर पद के सामने माइनस लगा हुआ है। कॉन्सेप्ट क्लियर है ना? अगर प्लस लगा होता तो हम ऐसी दो संख्याएं लेते कि जिनको जोड़ने पर हमें क्या मिलता, दो मिलता। लेकिन यहां पर अचर पद के सामने माइनस लगा है, इसलिए हम ऐसी दो संख्याओं को लेंगे जिनको गुणा करने पर तो हमें आठ मिले, लेकिन उनको घटाने पर आपस में हमें दो मिले। ठीक, तो अब हम जानते हैं कि अगर चार में से दो को घटाएंगे तो दो बचेगा, तो बस अब हमारा काम हो चुका। तो सबको ऐसी चीज अब नोट करिए, यक्स स्क्वायर माइनस, अब इस टू को हम क्या लिखेंगे, फोर माइनस टू, और बाहर में ये आपका यक्स रहेगा माइनस एट, बस हो गया खेला समाप्त। अब एक्स स्क्वायर माइनस का अंदर करिए गुणा तो माइनस, और चार का यक्स से गुणा तो चार यक्स। अब माइनस का गुणा फिर से अंदर करेंगे तो प्लस दो और यक्स के साथ गुणा होगा तो यक्स माइनस आठ। अब यहां पर आपको क्या करना है, कॉमन लेना है। आपको हमेशा इसमें क्या होगा, सामने जो दो पद दिखेंगे उसमें कुछ ना कुछ कॉमन मिलेगा, और यहां पर भी जो दो पद दिखेंगे उसमें कुछ ना कुछ आपको कॉमन जरूर मिलेगा। तो यहाँ यक्स स्क्वायर है और यहाँ क्या है, फोर यक्स, तो इन दोनों में देखो कॉमन क्या है, तो इन दोनों में कॉमन हमें दिख रहा है एक्स। तो यहाँ यक्स स्क्वायर था, यक्स स्क्वायर का क्या मतलब होता है सर? सर यक्स स्क्वायर का मतलब होता है कि यक्स दो बार है, तो जब एक बार भैया हमने बाहर ले लिया तो यहाँ एक यक्स बचा जिसको हम यक्स लिख देंगे, माइनस अब फोर यक्स था, यक्स यहाँ कॉमन ले लिया तो यहाँ केवल बचा फोर। ओके, अब प्लस है तो प्लस लगा दीजिए। अब यहाँ पर भी कुछ कॉमन है सर, यहाँ पर कॉमन है टू, यक्स तो हो नहीं सकता क्योंकि यहाँ पर नहीं है यक्स। लेकिन अब, अब आपके मन में आएगा कि सर यहाँ पर टू थोड़े लिखा है, तो सर ये बताइए आप एट को फोर इंटू टू नहीं लिख सकते? जी बिल्कुल लिख सकते हैं। तो यही टू हमने कॉमन ले लिया, तो जब टू कॉमन ले लिया तो कितना बचा, फोर बचा।
और यहाँ से जब टू कॉमन चला गया, यहाँ यक्स बचा माइनस और यहाँ क्या बचा फोर। अब देखो, अब यहाँ पर जब आप पहुंच जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखना है कि जो दो ब्रैकेट मिले हैं उनके अंदर जो संख्याएं हैं क्या वो सेम सेम हैं। अगर दोनों ब्रैकेट सेम नहीं होंगे तो गलत है, जो आप लोगों ने अभी तक किया वहां कहीं बीच में घटना घट चुकी, क्वेश्चन आपका गलत है, ठीक। तो इसलिए आप फिर से शुरू करिएगा करना कि हमारी गलती कहाँ हुई है। हम देख रहे हैं हमारा ब्रैकेट सेम सेम है, इसका मतलब हम लोग सही रास्ते पर हैं। अब क्या करिए, अब इस ब्रैकेट यहाँ और यहाँ, अब दोनों जगह दिख रहा है ना सेम सेम, तो अब इस ब्रैकेट को आप कॉमन ले लीजिए। तो जब हम x minus four को कॉमन लेंगे यहाँ से, तो आपका यहाँ बचेगा x केवल, ये हो गया x, यहाँ से हमने कॉमन ले लिया तो यहाँ केवल बचा आपका टू, बस हो गया, यही है आपका आंसर। तो x minus four x plus two, ये आपका आंसर आ गया। इसी तरीके से गुणनखंड करते हैं। तो भैया गर्मी बहुत है, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम दूसरा वाला क्वेश्चन भी करवा रहे हैं। ले लिया स्क्रीनशॉट? चलिए अभी देखिएगा, अगर कुछ दिक्कत होगी तो अभी दो तीन क्वेश्चन और करवाऊंगा, फिर सारी समस्याएं आपकी छूमंतर हो जाएंगी भैया। चलिए दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं। हमारा दूसरा क्वेश्चन है under root three x square plus nine x plus six under root three. फिर से वही काम आपका, आपको इसमें दिख रहा है अचर पद हमारा ये वाला है, ठीक, और इसको करना है गुणा हमें किससे, यक्स स्क्वायर के गुणांक से। पहला काम तो आपको यही करना है कि अचर पद को आप क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर के गुणांक के साथ गुणा कर देंगे। तो अब देखिए, अब हमारा ये सिक्स यहां पर कहीं कर दूं, सिक्स अंडर रूट थ्री, यह है हमारा अचर पद, इसका गुणा करेंगे एक्स स्क्वायर के गुणांक के साथ। एक्स स्क्वायर का गुणांक है अंडर रूट थ्री, ठीक। अब हम जानते हैं कि अगर दो अंडर रूट सेम सेम हैं, उनका आपस में गुणा करते हैं तो अंडर रूट हट जाता है, तो under root three under root three three हो जाएगा और थ्री सिक्स एटीन, ठीक। तो अब हमें पता चल गया कि इसका और इसका गुणा करने पर हमें कितना मिला, 18 मिला। तो अब 18 को ऐसी दो संख्याओं में तोड़िए कि जिनको हम गुणा करें आपस में तो 18 मिले, और जोड़ें या घटाएं तो हमें x का गुणांक मिले। x का गुणांक है 9। तो अब ऐसी दो संख्याएं आप सोचिए कि जिनको हम क्या करें, आपस में गुणा करें तो 18 मिल जाए और जोड़ें या घटाएं तो 9 मिल जाए। अब जोड़ें या घटाएं तो ये बात आती है, तो उसके लिए मैंने बताया है अभी अभी तुरंत कि आपका जो अचर पद है उसके सामने देखिए प्लस लगा है या माइनस, तो प्लस लगा है। तो हमें ऐसी दो संख्याएं लेनी है जिनको आपस में प्लस करने पर हमें x का गुणांक मिले और आपस में गुणा करने पर हमें 18 मिले। क्लियर है कॉन्सेप्ट? अब करते हैं इस क्वेश्चन को। Under root three x square. लेकिन अभी तक हम लोगों ने पता नहीं लगा पाया कि ऐसी वो दो संख्याएं कौन सी हैं जिनको आपस में प्लस करने पर नौ मिलेगा और गुणा करने पर अट्ठारह मिलेगा। तो हम लोग जानते हैं कि छः तिरिक अट्ठारह होता है। छः का जब गुणा करोगे तीन में तो हमें मिलेगा अट्ठारह, और अगर छः और तीन को जोड़ोगे तो छः और तीन होता है नौ। तो अब हमें पता चल गया कि वो संख्याएं कौन-कौन सी हैं, छः और तीन। ठीक है, तो अब इस नौ को हम किस में तोड़ेंगे, छः प्लस तीन में। अब हम प्लस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि असर के सामने हमारे प्लस लगा हुआ था। ठीक है, बस यही चीज आपको समझना है गुणनखंड में, गलती यहीं पर होती है सबसे। Plus six under root three. अब देखिए under root three x square plus six का एक्स में करेंगे सिक्स एक्स प्लस थ्री का एक्स में करेंगे three x plus six under root three. अब यहां पर देखिए तुरंत आपको कुछ ना कुछ कॉमन मिलेगा। पहले दो पदों में आपको कुछ ना कुछ कॉमन मिलेगा, दूसरे दो पदों में। तो देखिए पहले जो दो पद हैं उसमें हमें कॉमन क्या दिख रहा है, हमें x कॉमन दिख रहा है, तो हम लेंगे x कॉमन। तो यहाँ पर क्या बचेगा, एक तो अंडर रूट थ्री, यहाँ एक्स स्क्वायर था, एक एक्स कॉमन ले लिया तो एक्स बचा, प्लस यहाँ पर सिक्स बचा, एक्स तो कॉमन ले लिया हमने। अब प्लस, अब यहाँ पर देखिए का कॉमन होगा भैया, यहाँ पर भैया देखिए यहाँ पर अंडर रूट सॉरी यक्स है लेकिन यहाँ यक्स नहीं है, तो यक्स तो कॉमन हो ही नहीं सकता भैया। अब देखिए यहाँ थ्री है, यहाँ सिक्स अंडर रूट थ्री है, तो आप मुझे ये बताओ कि आप थ्री को क्या लिख सकते हो, आप थ्री को under root three into under root three नहीं लिख सकते हो? जी बिल्कुल लिख सकते हो, क्योंकि under root three into under root three three ही होता है। तो आप अगर इस थ्री को चाहो तो क्या लिख सकते हो, under root three into under root three. तो ये थ्री नहीं लिखा हुआ है, इसको अपने माइंड में अपनी खोपड़िया से बोल दो कि ये थ्री नहीं, ये under root three into under root three लिखा हुआ है। तो दो बार अंडर रूट थ्री लिखा था तो हमने एक बार ले लिया कॉमन, तो बचा क्या, एक बार फिर भी बचेगा यहाँ पे अंडर रूट थ्री और यक्स भी रहेगा, प्लस में यहाँ पर सिक्स बचेगा, यहाँ पर एक ही बार था अंडर रूट थ्री, वो भी हमने ले लिया कॉमन, तो यहाँ पर केवल और केवल आप सिक्स बचेगा। आप देखिए दोनों ब्रैकेट सेम सेम आ रहे हैं, इसका मतलब हम लोग सही रास्ते पर जा रहे हैं। अब क्या करिए, अब इस ब्रैकेट को ही आप कॉमन ले लेंगे। तो जब आप इस ब्रैकेट को कॉमन लेंगे under root three x plus six, तो यहाँ से ये कॉमन आ गया, यहाँ पर बचा यक्स, तो हम लिखेंगे एक्स प्लस, यहाँ से ब्रैकेट कॉमन है तो यहाँ पर बचा आपका अंडर रूट थ्री, और यही है आपका परम सत्य वाला आंसर। कितना मजेदार था, मुझे नहीं लगता कि आपको कोई डाउट होगा। तो फटाक से आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर मैं और प्यारे प्यारे एक दो क्वेश्चन करवा रहा हूं। ले लिया स्क्रीनशॉट, चलिए चलिए अब हमारे पास दो क्वेश्चन और आ चुके हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन, बहुत ध्यान से देखिएगा। अब थोड़ा फास्ट हम लोग करेंगे क्योंकि अब आप लोग को कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, हो सकता है 10-5% थोड़ा डाउट हो अब, लेकिन इन दो क्वेश्चनों के बाद वो भी एकदम खत्म हो जाएगा। चलिए सबसे पहला काम हमारा क्या रहता है कि अचर पद जो है उसको हमें गुणा कर देना है किससे, एक्स स्क्वायर के गुणांक से। तो अचर पद है हमारा तीन, तीन का गुणा करेंगे एक्स स्क्वायर के गुणांक से तो क्या होगा, तीन गुणे छः बराबर अट्ठारह। अब ये अट्ठारह मिला। अब इस अट्ठारह को ऐसी दो संख्याओं में तोड़ना है कि हमें क्या मिले, उनको आपस में जोड़ने या घटाने पर यक्स का गुणांक मिले और उनको आपस में गुणा करने पर हमें अट्ठारह मिले। ठीक, तो अब ऐसी दो संख्याओं को सोचिए जिनको आपस में जोड़ने घटाने पर x का गुणांक मिले और गुणा करने पर 18। अब जोड़ें या घटाएं ये कैसे क्लियर होगा, तो इसके लिए आप अचर पद देखेंगे कि उसके सामने प्लस लगा है या माइनस। तो यहाँ हमें अचर पद के सामने लगा है माइनस, ठीक है, तो इसलिए अब हमें पता चल गया कि हमें जो दो संख्याएं लेनी है उनको आपस में घटाने पर क्या आना चाहिए, x का गुणांक, और गुणा करने पर 18। कॉन्सेप्ट क्लियर है ना। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि होता है नौ दूनी अट्ठारह, नौ गुणे दो, नौ दूनी होता है अट्ठारह, और जब हम नौ में से दो को घटाएंगे तो बचेगा कितना, सात। तो इसका मतलब वो संख्याएं क्या क्या हैं, नौ और माइनस दो। कॉन्सेप्ट क्लियर है ना। नौ में से दो को घटाने पर सात मिल जाएगा और नौ को दो में गुणा करने पर अट्ठारह मिल जाएगा। तो वो दो संख्याएं अब हमें पता चल चुकी हैं। अब हम शुरू करते हैं क्वेश्चन करना। सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस, अब ब्रैकेट में हम क्या करना है, इस सात को हमने किस में तोड़ा, नाइन माइनस टू में, और बाहर एक्स माइनस थ्री ये रहेगा आपका। चलिए अब सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस का अंदर गुणा होगा तो माइनस नौ और यक्स का गुणा होगा तो यक्स, अब माइनस का अंदर गुणा होगा तो ये प्लस दो और यक्स का गुणा होगा तो दो यक्स माइनस तीन। अब यहाँ पर तुरंत आपको कॉमन कुछ ना कुछ दिखेगा, पहले दो पद में और यहाँ दो पद में। तो यहाँ पर हमें कॉमन दिख रहा है एक तो यक्स, और कुछ कॉमन दिख रहा है, जी हाँ बिल्कुल दिख रहा है एक तीन। तो जब तीन कॉमन लेंगे तो यहाँ छः है और छः को आप क्या लिख सकते हो, छः को हम लिख सकते हैं तीन गुणे दो, ठीक। तो जब तीन हमने कॉमन ले लिया तो बचेगा कितना, दो, और यक्स स्क्वायर था, एक यक्स हमने कॉमन ले लिया तो बचा यक्स, माइनस है तो माइनस। अब नौ को आप क्या लिख सकते हो सर, नौ को हम तीन गुणे तीन लिख सकते हैं। तो जब हमने तीन कॉमन ले लिया एक बार तो एक ही तीन तो बचा, तो यहाँ तीन और यक्स कॉमन हो चुका तो यक्स का काम ही खत्म, हो गया काम। प्लस अब यहाँ पर देखो क्या कॉमन होगा, यहाँ पर तो भैया कुछ कॉमन नहीं दिख रहा है, तो जब कुछ कॉमन नहीं मिले, अब कुछ कॉमन क्यों नहीं, क्योंकि यहाँ पर दो है, यहाँ पर तीन है, तो ये तो होगा ही नहीं, यहाँ यक्स है, यहाँ यक्स है ही नहीं, तो जब कुछ कॉमन नहीं वहाँ एक ले लिया जाता है कॉमन, ठीक। अब ये आपका two x minus three S T हो जाएगा। अब देखो, अब दोनों ब्रैकेट्स आपको सेम सेम दिख रहे हैं, अगर दोनों ब्रैकेट सेम सेम है तो इसका मतलब हम लोग बिल्कुल सही रास्ते पर जा रहे हैं। अगर ब्रैकेट के अंदर थोड़ी सी भी, अगर ये माइनस के जगह प्लस हो जाता तो हमारा पूरा क्वेश्चन गलत रहता, लेकिन हमारा दिख रहा है ब्रैकेट सेम सेम, मतलब हम लोग सही हैं। अब देखो, अब इस ब्रैकेट को आप लोग ले लेंगे कॉमन, तो टू एक्स माइनस थ्री हमने ले लिया इस ब्रैकेट को कॉमन। यहाँ पर क्या बचेगा, यहाँ पर आपका बचेगा थ्री एक्स और प्लस यहाँ से ये ब्रैकेट कॉमन हो चुका, यहाँ बचा वन, तो यही है आपका आंसर, हो चुका, ठीक है। अब चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन करते हैं। आज के बाद चिन्हों का तो आपसे गलती होने का चांस ना के बराबर है। फिर से वही काम हम लोग जानते हैं, सबसे पहला काम हमारा क्या रहता है कि जो अचर पद है उसका हमें गुणा कर देना है यक्स स्क्वायर के गुणांक के साथ। तो हमारा अचर पद है आठ और यक्स स्क्वायर का गुणांक है तीन, तो आठ का जब आप गुणा करेंगे, आठ का गुणा तीन में करेंगे तो आपको मिलेगा चौबीस, ठीक है। अब हमें इस 24 को ऐसी दो संख्याओं में तोड़ना है कि जिनको आपस में जोड़ने घटाने पर यक्स का गुणांक मिले, मतलब 10 मिले, और आपस में उन दोनों संख्याओं को गुणा करने पर 24 मिले। तो जोड़ें या घटाएं ये कैसे पता चलेगा, इसके लिए आप अचर पद के सामने देखेंगे प्लस लगा है या माइनस। तो यहाँ अचर पद के सामने लगा है प्लस, इसका मतलब हमें ऐसी दो संख्याएं लेनी है जिनको आपस में प्लस करने पर 10 मिले और आपस में गुणा करने पर वो सॉरी 24 मिले, ठीक है। चलिए, तो हम जानते हैं कि अगर कितना मिलना चाहिए 10, हाँ, और गुणा करने पर 24, तो 6 चौक 24, 6 गुणे 4 24 होता है और 6 प्लस 4 10 होता है। तो इसका मतलब वो संख्याएं हैं 6 और 4। अब देखो कैसे करेंगे इसको, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस, अब 6 प्लस 4 बाहर एक्स रहेगा प्लस 8। अब आगे तो अब आपसे हो ही जाएगा, माइनस का गुणा करेंगे अंदर 6 और यक्स में आपका छः यक्स, फिर से अंदर गुणा करेंगे माइनस का माइनस चार और यक्स और प्लस में आठ, ठीक, क्लियर है। अब थ्री, अब यहाँ पर क्या आप देखो, अब हमें कॉमन लेना है तो यहाँ पर कॉमन होगा क्या, एक तो थ्री कॉमन आएगा और एक एक्स भी कॉमन आएगा, तो यहाँ पर एक्स बचेगा केवल माइनस है तो माइनस। अब यहाँ पर सिक्स है, सिक्स को हम लिख सकते हैं क्या, सिक्स को हम लिख सकते हैं थ्री इंटू टू, तो हमने थ्री ले लिया कॉमन, तो यहाँ पर बचेगा क्या टू, और यक्स तो हमने कॉमन ले लिया तो उसका काम ही खत्म। अब माइनस, माइनस कॉमन लिया हमने, अब देखो सॉरी माइनस, और यहाँ से कॉमन क्या होगा, यहाँ से चार कॉमन होगा। तो जब हमने चार कॉमन ले लिया तो यहाँ पर केवल बचा यक्स, और हमने बाहर माइनस कॉमन लिया है तो इसलिए ये प्लस ना होकर के अब ये माइनस हो जाएगा। ये बात ध्यान रखना, बहुत बढ़िया क्वेश्चन मिल गया है कि अगर आप बाहर माइनस कॉमन ले रहे हैं तो अंदर अगर प्लस है तो माइनस हो जाएगा, और अगर माइनस है तो प्लस हो जाएगा। ऐसा क्यों, अभी बता रहा हूं, बस 10 सेकंड में मात्र। अब चार दूनी आठ, तो यहाँ दो बचेगा। अब देखिए ऐसा क्यों हो रहा है, अब मैंने अंदर प्लस क्यों नहीं लिखा, क्योंकि इसलिए कि जब आप इसका अंदर गुणा करोगे तो माइनस चार एक्स मिलेगा, फिर जब माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और चार दूनी आठ, फिर से यहीं पर पहुंच जाओगे। अगर इसी को आप प्लस लिख लेते तो क्या होता, माइनस का गुणा करते यहाँ तो माइनस हो जाता चार यक्स, ये तो बात सही है, हमने इसको ऐसे लिख दिया। अब जब जैसे ही आप इसको माइनस का प्लस से गुणा करते तो माइनस प्लस यहाँ माइनस हो जाता, इसका मतलब गलत हो जाता, ठीक है। अब देखो, अब ब्रैकेट सेम सेम है, इसका मतलब हम लोग सही रास्ते पर हैं। मीन ब्रैकेट को कॉमन ले लीजिए, एक्स माइनस टू, तो यहाँ पर क्या बचेगा आपका थ्री एक्स, यहाँ पर कॉमन हो चुका ब्रैकेट तो यहाँ पर बचेगा माइनस फोर, यही है आपका आंसर, ठीक। तो इसका आप लोग ले लीजिएगा भैया स्क्रीनशॉट, में साइड हो रहा हूँ, ले लिया। चलिए तो फ्रेंड्स आज का वीडियो आप लोग को कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए तो प्लीज़ हमारे चैनल Mohit Pandey Classes को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ऐसे ही वीडियो आप लोग को अगर पाने हैं तो बेल आइकन को ऑन करके ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा, ठीक है, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचते रहेंगे। और इन दिनों हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास टेंथ में मैथ का चैप्टर नंबर टू बहुपद, ठीक है। तो अगर आप लोग क्लास टेंथ में हैं तो आप बहुत ही अच्छी तरीके से एकदम जीरो लेवल से मैथ पढ़ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप जाइए वहां से एक एक वीडियो देख सकते हैं। ओके, तो हम लोग मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू।